हेलो दोस्तों, सियान ट्रिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों आज ये वीडियो बहुत खास होने वाली है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप एक YouTube channel चलाते हो और आप चाहते हो एक email id से आपकी दूसरी email id पे आपका जो अकाउंट है यानी कि जो आपका YouTube channel है वो ट्रांसफ़र हो जाए। दोस्तों बस आपसे ये रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो बहुत खास है और इस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि कई बार हो सकता है आपको भी ज़रूरत पड़े कि एक email id से दूसरी email id पे अपने YouTube channel को हम कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, आप इसको छोड़ के मत जाइए, आप बिल्कुल एक बार ज़रूर देखें इस वीडियो को। अगर आपको पसंद नहीं आए भले ही आप डिसलाइक कर दीजिए, पर एक बार इस वीडियो को आप ज़रूर देख के जाइए दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों चिपक के। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको समझा देता हूं कि ये वीडियो आपको लास्ट तक देखनी पड़ेगी, तभी ये आपको समझ आएगा। तो यहाँ पे एक वायरल सियान के नाम से एक चैनल बनाया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ Sameer dot Malik zero nine nine at the rate Gmail dot com, इस आईडी से ये वायरल सियान का चैनल जो चल रहा है, मैं ये आईडी चेंज करूँगा। वो कैसे करूँगा उसकी पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हो क्रिएट स्टूडियो जो है यहाँ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। ये इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो क्लिक करना है वो ये सेटिंग है यहाँ बराबर में, आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर देना है दोस्तों। और इस तरह का इंटरफेस खुलने के बाद में आपको नीचे की तरफ जाना है और जो ये ऑप्शन आ रहा है ऐड और रिमूव मैनेजर, यहाँ पे आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे ऐसा आ जाएगा। ऊपर की तरफ जो आप देख सकते हो यहाँ पे प्लस का निशान लिखा हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक करोगे और वो आईडी यहाँ पे इंसर्ट करनी है या फिर टाइप करनी है जो आप यहाँ पे लगाना चाहोगे, जिस पे आप ट्रांसफ़र करोगे। तो मैंने ये आईडी बनाई है viral dot Siyan at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पे मैं इसको करता हूँ दोस्तों सेलेक्ट, तो और यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट करने के बाद में नीचे जो रोल देना चाहूँगा वो ओनर का रोल देना चाहूँगा और यहाँ पे मैं इनवाइट कर दूंगा नीचे की तरफ जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो इनवाइट करने के बाद में इस तरह यहाँ पे ऊपर की तरफ समीर मलिक आ जाएगा और viral Siyan at the rate Gmail dot com आ जाएगा। नीचे से मेरे को डन करना है यहाँ से। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूँ viral dot Siyan at the rate Gmail dot com जो मैंने डाली थी वो आईडी हमें लॉगिन करनी पड़ेगी और उसके इनबॉक्स में जाना पड़ेगा दोस्तों। तो यहाँ पे वायरल डॉट सियान जो मेरी आईडी है मैं वहाँ पे यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ और यहाँ फिर मैं नेक्स्ट करूँगा। ये मैंने यहाँ पे आईडी डाल दी अपनी और मैं नीचे से नेक्स्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मेरे को अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। ये गलत हो गया, नेक्स्ट कर दिया मैंने और ये यहाँ पे ये आईडी जो है वो लॉगिन हो रही है, यानी कि हो चुकी है। तो यहाँ पे जो इनबॉक्स में यहाँ पे ईमेल आई हुई है, तो इनवाइट की ईमेल है क्योंकि हमने वहाँ से इनवाइट किया था। तो मैं इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ इनबॉक्स को और यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो जो एक्सेप्ट करना पड़ेगा आपको, एक्सेप्ट इनविटेशन वायरल श्यान जो वहाँ से मैंने आईडी अटैच की थी और वही आईडी है और यहाँ से करना पड़ेगा मेरे को एक्सेप्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक्सेप्ट करना ही होगा। इसका मतलब अब ये है कि यहाँ पे दो आईडी अटैच हो चुकी है। बट दोस्तों हमें क्या करना है, एक आईडी को यहाँ से हटाना है और दूसरी आईडी को हमें यहाँ अटैच करना है। दोस्तों बस समझने वाली बात यहीं पे है, जो वायरल श्यान है नीचे की तरफ, ये हमें प्राइमरी ओनर बनाना है और जो समीर मलिक है वो हमें ओनर बना रहा है। तो हमें क्लिक करना पड़ेगा वायरल श्यान के सामने और हमें यहाँ प्राइमरी ओनर का जो ऑप्शन है ऊपर की तरफ इसको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ट्रांसफ़र, तो यहाँ पे ट्रांसफ़र पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। तो जैसे ही आप यहाँ ट्रांसफ़र पे क्लिक करोगे तो ये बिल्कुल भी यहाँ चेंज नहीं होगा। ये मैं दोबारा करके देखता हूँ और फिर ट्रांसफ़र करूँगा यहाँ से। ये ट्रांसफ़र मैं अगर मैं बटन दबाऊँगा तो ये अभी भी नहीं होगा। नीचे की तरफ आप देख सकते हो, नीचे तरफ लिखा है कि एक दिन के बाद ये है जो प्राइमरी की प्राइमरी ओनर बन जाएगा। बट यहाँ पे मेरे को एक दिन का वेट करना है, यानी कि 24 घंटे का वेट करना है। दोबारा मैं करके दिखा रहा हूँ ट्रांसफ़र पे क्लिक, और नीचे आप साफ साफ देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है वेट वन डे, यानी कि एक दिन का वेट करना पड़ेगा। और मैंने एक दिन का वेट किया है यहाँ पे, और एक दिन के बाद फिर यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि आपको क्या करना पड़ेगा। अब एक दिन के बाद मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है और जब एक दिन पूरा कंप्लीट हो गया तो मैं दोबारा क्रिएट स्टूडियो पे जाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया क्रिएट स्टूडियो पे और इसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल ही जाएगा, या आपको भी पता है। उसके बाद आप दोबारा वहाँ पे जाना है और राइट की तरफ जो सेटिंग है इस पर क्लिक कर देना है दोस्तों। और जैसे ही क्लिक करोगे इस तरह का फिर दोबारा से इंटरफेस खुल जाएगा और ऐड और REMOVE MANAGER नीचे की तरफ लिखा है दोस्तों, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद मैनेज परमिशन पे क्लिक करना है। अब आप देख सकते हो समीर मलिक ऊपर है प्राइमरी ओनर और नीचे वायरल सियान है ओनर, पर मेरे को वायरल सियान ओनर बनाना है तो यहाँ पे करना है ट्रांसफ़र। तो ट्रांसफ़र पे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैं यहाँ पे ट्रांसफ़र पे क्लिक करूँगा तो समीर वायरल सियान प्राइमरी ओनर बन जाएगा और समीर मलिक यहाँ पे ओनर बन जाएगा। और यहाँ इसके बाद क्या है कि समीर मलिक को आपको जो क्रॉस का निशान आगे की तरफ लगा है आप इसको यहाँ से टिक कर देना है, यानी कि इसको हटा देना है, यहाँ से रिमूव कर देना है इसको। तो यहाँ पे जैसे ही मैं इसके पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा रिमूव यूज़र, और यहाँ पे रिमूव कर देना है। तो अब यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हो दोस्तों।
अभी इनविटेशन जो है पेंडिंग में पड़ा है। अब मेरे को जीमेल वाली आईडी पे जाना पड़ेगा, वायरल डॉट शियान वाली, और वहाँ से मेरे को गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं जीमेल डॉट कॉम पे, बराबर मैं यहाँ पे टैप करता हूँ और जीमेल डॉट कॉम मैं लिखता हूँ। यहाँ पे जीमेल डॉट कॉम लिखा मैंने और ये यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी viral dot Shiyan at the rate Gmail dot com. तो ये मेरी प्राइमरी बन जाएगी। अब यहाँ पे एक ईमेल आ चुका है और मेरे को यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो है आपका प्राइमरी ओनर बन चुका है वायरल शियान। और अब मैं यहाँ पे गेट स्टार्ट करता हूँ और गेट स्टार्ट पे जैसे मैं क्लिक करूँगा दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो है मेरे ही मतलब मेरी आईडी से अब हो चुका है वायरल शियान से। मैं चेक करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइमरी ओनर बढ़ चुका है दोस्तों और ये आईडी जो है वायरल डॉट शियान जो है वो वहाँ से एक्टिवेट भी हो चुकी है। अगर मैं आपको कंफर्मेशन दूँ तो कंफर्मेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं दोबारा से वहाँ पे लॉगिन करूँगा। दोस्तों यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हो ऊपर की तरफ वायरल शियान पे मैंने क्लिक किया और सबसे ऊपर देख सकते हो viral dot Shiyan at the rate Gmail dot com, यानी कि इस आईडी पे सक्सेसफुल ट्रांसफ़र हो चुका है। और दोस्तों मैं आपको बस इतना सा कहना चाहता हूँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना यार, और लाइक भी करना वीडियो को और अपने दोस्तों से शेयर करना। और थैंक यू सो मच दोस्तों।